असलालेकुम फ्रेंड्स फ्रेंड्स देखिए आपके लिए सोटर का बहुत ही प्यारा सा डिजाइंग लेक कर आई हूं यह देखिए इसकी फ्रंट साइड है और यह देखिए इसकी बैक साइड है इसे आप लेडी सोटर में डालिए बेबी सोटर में डालिए जें सोटर में डालिए, सबी पुरुदिक पर आप इसे अपलाई कर सकते हैं, बच्चों के टोपी, मोजा, सोटर, बच्चों के इस्टोल पर भी आप इसे डाल सकते हैं, डिजाइंग मफरल में भी डाल सकते हैं, इसे बहुत ही प्यारा है, जेंस सोटर के लिए भी बहुत ही प्यारा डिज यह 7 7 की multiple का इक डिजाइन है 7 7 plus 5 देखिए च्टीष को छोड़कर यहां से यहां तक एक डिजाइंग सेवन फंदो का एक अइस तिको छोड़कर इदे के दो डुचाद उच्छी साथ साथ फंदो का एक डिजाइन है चलिए देखते हैं डिजाइंग कैसे बनता है वीडियो स स्टार्ट करते हैं ये देखें पर पर हमने 7 के मल्टिपल से 2,2,4,2,6,2,8,2,10,2,12,14,2,16,28 और 19 फंदे दो डिजाइं इस पर आएगा इतने फंदों में दो डिजाइं आएगा चल स्टार्ट करते हैं बैक सैड पर हैं ये थे बैक साइड से यह पूरी रो उल्टी उल्टी बुनेंगे देखे फ्रंट आगे हम फ्रंट साइड पर फ्रंट साइड से देखे डिजाइन की फर्स्ट रो स्टार्ट होगी पहला फंदा में सिलिप किया तीन फंदा उल्टा एक दो तीन फंदा उल्टा धागा पीछे चार फंदा सीधा बुनेंगे एक दो तीन और एक यह चार फंदा यह देखे यहां से यहां तक इस सेवन फंदा होगे एस्टिश को छोड़कर एक दो तीन चार पांच छे साइड दागा अपनी हो तीन फंदा एक, दो, तीन, दागा पीछे, चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, दागा अपनी ओर, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, ऐसी इसको भी हमने उल्टा भूल लिया, आगे बैक साइट पर, डिजाइन की सिकेंड रो पर, सेकेंड रो, बैक साइट, पहला फंदा स्लिप किया, दागा अपनी ओर, ये रो पूरी उल्टी-उल्टी भूनेंगे, इस तरह से, आगे फ्रेंट साइट पर, अपनी थर्ड रो पर, अभी देखें, थर्ड रो से डिजाइन कैसे बनेगा, पहला फंदा स्लिप किया, दागा अपनी ओर, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन फंदा उल्टा, दागा पीछे, एक फंदा सीधा बुना, डिजाइन के चार फंदों में से हमने एक फंदा सीधा बुन लिया, अब ये देखें, एक, दो फंदा स्लिप करेंगे, चौथा फंदा इसको सीधा बुनेंगे, दागा अपनी ओर, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन दागा पीछे, डिजाइन के चार फंदी मुझे एक फंदा सीधा हमने बुन लिया दो फंदा सिलिप किया एक फंदा सीधा यह देखें, डिजाइन के चार फंदा होगे एक, दो, तीन, चार दागा अपनी हो, तीन फंदा उल्टा एक, दो, तीन, एस चीज़ भी हमने उल्टा बुल लिया यह फ़ड्रो थी आगे फृर्थ रो पर फृर्थ रो पर पहला फंदा सिलिक किया दागा अपनी हो तीन फंदा उल्टा, रहिए एक, दो तीन फंदा उल्टा लिया, यह चौथा फंदा, डिजाइन के फंदे में से एक फंदा और इसको भी हमने उल्टा बूल दिया ये दो फंदा जो हमने फ्रंट साइट से स्लिप किया था इसको बैक साइट से भी स्लिप करेंगे देखिए एक दो तीन चार और इक ये पांच फंदा उल्टा यह दो फंदा जो हमने फ्रंट साइड से स्लिप किया था इसको बैक साइड से भी स्लिप करेंगे देखिए एक दो तीन चार एक यह पाच फंदा यह फोर्थ रोप पुरी हो गई है अब आ गए अपनी फिफ्थ रोप है पाच्वी रोप है यह देखिए पहला फंद हमने स्लिप किया धागा अपनी ओर तीन फंदा उल्टा एक दो तीन फंदा उल्टा अमने बुना धागा पीछे अब यह देखिए फंदा पलटेंगे एक दो यह देखिए इस तरह से पलटेंगे इस तरह से चड़ाया इसंट इसको इस तरह से बुन लिए इसको भी देखिए इस तरह से पहले यह देखिये फंदा अपनी ओर से चड़ा Messager संटे इस लाइंगे स्लाइप पर यह वह दोन को सीधा बुन देंगे जी देखिए झालिएन अपनी उर तीन प्लटते उल्टा एक, दो, ऐगा पीछे अभी इन दोनों फंदो को पल्टेएंगे, देखे, कैसे पलटते हैं, दोनों फंदा राइट हैंड दी स्लाइप पर लिया, यह देखे बैक साइड से एक फंदा लिया, इसको इस तरह से श्लाइप पर चड़ाया, इसको सीधा बुन देंगे हो गया अब इन दोनों को भी इसी तरह पल्टेंगे पहले ही फ्रेंट वाला लेंगे फिर बाद में बैक वाला जलेखिए बैक साइट के फंदा पहले बुनेंगे फ्रेंट साइट का बाद में दागा अपनी ओर तीन फंदा उल्टा एक दो तीन इसको भी हमने उल्टा बुन दिया आगर बैक साइट पर अपनी सिक्स रो पर आएं सिक्स रो कर यह डिजाइंगे सिक्स रो पर यह पूरा कम्प्लिक हो जाता है सिक्स रो पूरी उल्टी उल्टी बुनेंगे इस तरह से इसमें कोई फंदा सिलिप नहीं करना है कुछ नहीं करना है तो सिर्फ उल्टा उल्टा बुनना है यह देखिए सिक्स रो का पैटन था सिक्स रो में यह कंप्लीट हो गया यह देखिए डिजाइन इस तरह से आया है यह इड़ दूसरा डिजाइग बनाने के लिए डिजाइं की फर्स्त बूर स्चाइट के सीधा बुनेंगें फ्रॉंट तीन फंदा उल्टा उसके बाद एक फंदा सीधा बुन के दो फंदा स्लिप करेंगे अपनी तीसरी रो स्टार्ट करेंगे देखिए डिजाइन इस तरह से आया है और यह डिजाइन देखिए यह देखिए डिजाइन और यह डिजाइन फ्रेंड्स वीडियो अथी लगे तो लाइक शेर और सिस्क्राइब